सो हेलो गाइस, आज हम एक वीडियो लेके आए हैं जो कि organic chemistry का एक टॉपिक मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया है और ये टॉपिक का नाम है ऑर्गेनिक रिएक्शंस, जो कि एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। आपको लेबोरेटरी में भी मिलेगा, आपको थ्योरेटिकल पार्ट में भी बहुत सारे जैसे लाइक that aldehyde, ketones हैं, एमीन्स हैं, एसिड्स हैं, तो बहुत सारे रिएक्शंस इसमें हम लोग पढ़ते हैं, ऑर्गेनिक रिएक्शंस, ठीक है, या named reactions कह लें। तो सबसे जो बेसिक फंडा है, जो स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम आती है कि ये हो क्या रहा है रिएक्शन में, ठीक है, तो सबसे बेसिक फंडा आपको क्लियर होना चाहिए, तभी आप किसी भी ऑर्गेनिक रिएक्शंस को आ, अच्छे से आ, उसको एनालाइज कर सकते हैं, उसका प्रोडक्ट बना सकते हैं और रिएक्शन कैसे प्रोसीड हो रही है उसके बारे में आप, आ, आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो उसी के रिगार्डिंग आज हमने एक वीडियो बनाया है जिसमें मैंने केवल बेसिक्स की ऑर्गेनिक रिएक्शंस होता क्या है उसके बारे में मैंने डिस्कस किया है, ठीक है। सो ऑर्गेनिक रिएक्शंस जैसा कि मैंने इसमें रिप्रेजेंट किया है कि इसमें क्या होता है, रिएक्टेंट आपका प्रोडक्ट में कन्वर्ट होता है। रिएक्टेंट मतलब क्या है, एक स्टार्टिंग मटेरियल, ठीक है, वो आपका कन्वर्ट किसमें हो रहा है, प्रोडक्ट में। और एक प्रोडक्ट में कन्वर्ट कब हो रहा है, जब हम उसमें कंडीशंस अप्लाई करते हैं। और एक कंडीशंस जो दी होती हैं ये आपके यहाँ पे देख देख लीजिएगा, एरो पे लिखा होता है कि टेम्परेचर आपने कितना दिया है, सॉल्वेंट आपने क्या यूज़ किया है, प्रेशर, कभी कभी रिएक्शंस में हम प्रेशर भी अप्लाई करते हैं तो उसमें प्रेशर भी मेंशन किया होता है, ठीक है। सेकंड, दूसरी चीज़, टेम्परेचर आपका एक तो माइनस में भी जा सकता है, प्लस में भी जा सकता है, हाईएस्ट हाईएस्ट टेम्परेचर भी जा सकता है, वन थाउजेंड टेम्परेचर लाइक that, ठीक है। बहुत सारी ऐसे रिएक्शंस हैं जो बहुत हाई टेम्परेचर पे होती हैं, बट बहुत सारी रिएक्शंस ऐसी होती हैं जो लोअर टेम्परेचर पे होती हैं, ठीक है, जैसे minus ten degree Celsius, minus twenty degree Celsius, ठीक है, लाइक that, ठीक है। सो इसमें कंडीशंस में टेम्परेचर अप्लाई कर सकते हैं, सॉल्वेंट अप्लाई कर सकते हैं, प्रेशर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने ये मेंशन किया है कि कंडीशंस आपकी क्या क्या रहेंगी, ठीक है। दूसरी चीज़, सॉल्वेंट यहाँ पे अप्लाई करते हैं, ठीक है। सॉल्वेंट किस लिए अप्लाई करते हैं, ये सबसे एक मेजर पॉइंट है। तो सॉल्वेंट हम अप्लाई करते हैं कि रिएक्टेंट जो आप ले रहे हो, रिएक्टेंट इसमें क्या होते हैं, केमिकल्स होते हैं। तो सपोज that आप ए केमिकल ले रहे हो, बी केमिकल ले रहे हो, ठीक है, तो दोनों को हमें मिक्स करना है और वो मिक्सिंग के लिए क्या होता है, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट चूज किया जाता है, जिसमें दोनों रिएक्टेंट आपके रिएक्टेंट उसमें टू और थ्री भी हो सकते हैं, बट मेजर क्या होता है, अगर आप कॉमनली देखो तो टू ही रिएक्टेंट उसमें लेते हैं। तो इसमें क्या होता है कि रिएक्टेंट क्या होता है, उनको क्या है आपस में टकराना होता है। टकराना मीन्स कोलिजन्स होना होता है, तभी आपका रिएक्टेंट जब टकराएंगे तभी वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट होंगे। और टकराने के लिए आपका सॉल्वेंट यूज होता है, उसमें क्या करते हैं हम रिएक्टेंट को डिजॉल्व करते हैं। जब डिजॉल्व जितना अच्छे से होगा उतना ज़्यादा क्या होगा, मॉलिक्यूल्स टकराएंगे आपस में और एक नया प्रोडक्ट बना लेंगे। और जब नया प्रोडक्ट बन जाएगा तो उसका जो प्रॉपर्टी है रिएक्टेंट से क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, बदल जाएगा। ठीक है, सपोज that यहाँ पे रिएक्टेंट आपका ए प्लस बी है, ठीक है, यहाँ पे प्रोडक्ट आपका सी है, तो ए प्लस बी क्या बना रहा है, सी बना रहा है। तो ए प्लस बी आपका क्या है, रिएक्टेंट है, सी क्या है, प्रोडक्ट है। और ए प्लस बी जब एक दूसरे से टकराएंगे, कब टकराएंगे, जब आप कोई सॉल्वेंट यूज करोगे, यहाँ पे टेम्परेचर दोगे, तब आपका सी में वो कन्वर्ट हो जाएगा, जिसमें इसका जो केमिकल प्रॉपर्टी है चेंज हो जाता हो जाता है और एक नया कंपाउंड बनाता है जिसका केमिकल प्रॉपर्टी क्या होता है, बदल जाता है as compare to A plus B. मतलब दोनों का प्रॉपर्टी यहाँ पे बदल जाता है, चेंज हो जाता है। ठीक है, तो ये आपका क्या है, रिएक्टेंट है, ये आपका प्रोडक्ट है। ठीक है, तो मैंने लिख भी दिया केमिकल प्रॉपर्टीज रिएक्टेंट की आइदर मे और मे not कह सकते हो। इसमें क्या है, ए का प्रॉपर्टी दूसरा हो सकता है, बी का दूसरा हो सकता है, या दोनों का सेम हो सकता है, बट सी का प्रॉपर्टी ऑलवेज डिफर होता है as compare to A plus B. ठीक है, तो इससे बेसिक क्वेश्चंस यहाँ पे आपके एग्जाम्स में आ सकते हैं कि ऑर्गेनिक रिएक्शंस में क्या होता है। ठीक है, सॉल्वेंट का काम क्या होता है। ठीक है, टेम्परेचर हम माइनस में भी दे सकते हैं, प्लस में भी दे सकते हैं, डिपेंड करता है आपका कौन से किस टाइप के रिएक्शंस हैं। ठीक है, फिर आपका आता है रिएक्टेंट क्या होते हैं, तो स्टार्टिंग मटेरियल जो होता है रिएक्टेंट होता है, प्रोडक्ट क्या होता है, जब रिएक्टेंट कंडीशंस अप्लाई करोगे तो प्रोडक्ट में कन्वर्ट होता है। ठीक है, केमिकल प्रॉपर्टीज दोनों का चेंज हो जाता है, रिएक्टेंट का अपना केमिकल प्रॉपर्टी अलग होता है, प्रोडक्ट का केमिकल प्रॉपर्टी अपना अलग होता है। ठीक है, फिर आपका एग्जाम्पल्स की अगर हम बात करते हैं तो एग्जाम्पल्स मैंने जो ऊपर लिखा है उसी का, ये आपका क्या है, ये आपका रिएक्टेंट है, जिसमें आपके रिएक्टेंट क्या है, ये एम आई टी है। ठीक है, ये कोई केमिकल्स हैं। ठीक है, मैंने कंपाउंड का नाम लिख दिया यहाँ पे। हाइड्रोजन से ये रिएक्शन करेगा और यहाँ पे आप कैटालिस्ट यूज़ कर रहे हो। ठीक है, जैसे निकल कैटालिस्ट, कुछ भी कैटालिस्ट यूज़ कर रहे हो तो ये आपका कंडीशंस में आ जाएगा। मेरा कहने का मतलब ये है कि मैंने जो ऑर्गेनिक रिएक्शंस ऊपर लिखा है वो यहाँ पे मैं ऑर्गेनिक रिएक्शंस आपको केमिकली बता रहा हूँ, केमिकल क्वेश्चन यहाँ पे लिख के बता रहा हूँ कि organic reaction में कैसा होता है। तो हाइड्रोजन जब इससे टकराएगा तो एक नया प्रोडक्ट बना लेगा और ये नया प्रोडक्ट आपका ये है। कब बनाएगा, जब आप उसको हाइड्रोजन अप्लाई करोगे, कैटालिस्ट डालोगे और अब और क्या करोगे। ठीक है, हम कंडीशंस और भी अप्लाई कर सकते हैं, सॉल्वेंट अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, तो इसमें सॉल्वेंट तो नहीं है, कोई ज़रूरी नहीं कि सॉल्वेंट आप अप्लाई ही करो, लेकिन मोस्टली क्या होता है organic reactions सॉल्वेंट की प्रेजेंस में ही होती हैं। आइदर आप टेम्परेचर उसमें रूम टेम्परेचर दे रहे होते हो या माइनस दे रहे होते हो या प्लस में दे रहे होते हो, ठीक है। जैसे आपका ये कंपाउंड है एथेनॉल, तो कंसनट्रेट H two S O four उसमें क्या है, हम reagent डाल रहे हैं, ठीक है। तो इसमें ऑर्गेनिक मैंने टेम्परेचर, सॉल्वेंट प्रेशर और एक चीज़ आप और बढ़ा लीजिएगा, इसमें हम और क्या अप्लाई कर सकते हैं, reagent अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। मैंने नहीं लिखा तो ये भी आप लिख लीजिएगा अगर नहीं लिखा, ठीक है। reagent अप्लाई कर सकते हैं। तो reagent आपका concentrate H two S O four base base add कर सकते हैं, ठीक है। तो डिपेंड करता है आपका किस टाइप का वो रिएक्शन है, ठीक है। जैसे ये एस, आपको एसिडिक रिएक्शन, क्योंकि एच टू एस ओ फोर आपने नाइन्थ में भी पढ़ा होगा, टेंथ में भी पढ़ा होगा कि एच टू एस ओ फोर क्या होता है, ये आपका एसिड होता है। और एसिड क्या होते हैं, जो H plus release करते हैं सोल्यूशन में, सॉरी सॉल्वेंट में, ठीक है। तो ये सॉल्वेंट में क्या करेगा, H plus अपना देगा, इसलिए हम इसको बोलते हैं एच टू एसिड इसको बोलते हैं। नाम क्या है, सल्फ्यूरिक एसिड। कंसंट्रेट है मतलब परसेंटेज ऑफ वाटर इसमें बहुत कम होगा, ना के बराबर होगा। या आपका प्योर क्या होगा, एच टू एस ओ फोर, दो एच प्लस देगा ये और इससे रिएक्ट करेगा और ये बनाएगा आपका, ये प्रोडक्ट आपका बना लेगा, ठीक है। तो ये आपके रिएक्टेंट हैं, ये आपके प्रोडक्ट है। कंडीशन आप डिफरेंट डिफरेंट अप्लाई कर रहे हो, डिपेंड करता है कि किस टाइप का रिएक्शंस है, कहाँ पे कौन सी कंडीशन हमें रिएक्शन में देना है, ठीक है। तो ये सारी आपकी organic reactions हैं। लाइक that इसमें अल्कोहलिक के ओ एच इसमें बेस अप्लाई कर रहे हैं। अल्कोहलिक मतलब क्या है, इसमें अल्कोहल, अल्कोहल में के ओ एच डाल के हम रिएक्शन करा रहे हैं। तो अल्कोहल काम क्या कर रहा है यहाँ पे, सॉल्वेंट का काम कर रहा है, के ओ एच बेस का काम कर रहा है, एच एक्स यहाँ से टूट रहा है और टूटने पे कुछ नया बनता है तो ये आपका प्रोडक्ट बन रहा है। तो ये आपके सारे क्या हो गए, ये रिएक्टेंट हो गए, ठीक है। ये आपके क्या हो गए, रिएक्टेंट हो गए, और ये आपके के सारे क्या हो गए, प्रोडक्ट हो गए। तो आपको इतना समझ में आ गया होगा बेसिक फंडा कि आर केमिकल रिएक्शंस क्या होता है, केमिकल रिएक्शंस क्या होती हैं या organic रिएक्शंस होती क्या है, क्या क्या उसमें होता है, ठीक है। हम किसी को पढ़ा मतलब क्या है, अब अगर आप अपने जूनियर्स को बताना चाहो तो इस तरह से आप बेसिक जब बताओगे तो उसको समझ में आएगा कि एक्चुअली हो क्या रहा है organic रिएक्शंस में, ठीक है। दूसरी चीज़ मैंने यहाँ पे और मेंशन किया कि organic रिएक्शंस, ये तो बेसिक फंडा आपको पता होना चाहिए, बस दूसरी चीज़ें और भी पता होना चाहिए, जैसे आईयूपैक सिस्टम पता होना चाहिए। आईयूपैक आप पढ़ चुके होगे, international union of pure and applied chemistry, ठीक है। एक कमेटी क्या हुआ, पूरे वर्ल्ड ने सोचा कि हम जितने भी ऑर्गेनिक कंपाउंड हैं उसका हम कैसे नॉमेनक्लेचर करें, कैसे उसको एक नेम, पर्टिकुलर नेम दे, तो उसके लिए एक कमेटी गठित हुई, बहुत सारे मेंबर्स थे, उन्होंने अपनी अपनी ओपिनियन दी और उन्होंने एक सिस्टम बना दिया जिसका नाम था IUPAC system, international union of pure and applied chemistry. क्या नाम है इसका, मैं लिखे जा रहा हूँ, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, international pure and applied chemistry, ठीक है। केमिस्ट्री आपका दो टाइप का होता है, pure and applied chemistry, ठीक है। तो international pure and applied chemistry, ठीक है। तो इंटरनेशनल आपको पता है पूरे वर्ल्ड के साइंटिस्ट वहाँ पे कमेटी में प्रेजेंट हुए। और प्योर एंड अप्लाइड केमिस्ट्री मतलब क्या है, प्योर केमिस्ट्री होता है जो बेसिक फंडामेंटल्स हम पढ़ते हैं वो प्योर में आते हैं। अप्लाइड मतलब फंडामेंटल्स का जो यूज़ करके डिफरेंट सेक्टर्स में, जैसे फार्मास्यूटिकल है, इंडस्ट्रियल है, ठीक है, इस एरिया में हम उसको अप्लाई करते हैं फंडामेंटल्स, जिससे क्या होती है नई नई रिसर्च होती है, तो उसको हम अप्लाइड में बोल देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आईपैक सिस्टम से क्या हुआ, जब कमेटी ने अपने रूल्स निकाले कि ये रूल फॉलो करोगे और कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड है उसका हम क्या करेंगे, उसका उसके फार्मूले के बेस पे हम उसका नॉमेनक्लेचर करेंगे। तो ये ऑर्गेनिक रिएक्शंस में आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, जब तक नहीं आएगा तब तक आप ये करना तो पता होगा, लेकिन इसका नाम क्या है ये आपको नहीं पता होगा, तो इसके लिए आपको आईपैक सिस्टम पढ़ना पड़ेगा। दूसरी चीज़ है रिएक्शन मैकेनिज्म। रिएक्शन मैकेनिज्म मतलब क्या है कि रिएक्शन अगर हो रही है, जैसे रिएक्टेंट ये आपका है रिएक्टेंट और ये है आपका प्रोडक्ट, तो रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कैसे हो रहा है, कैसे ये चीज़ें फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रही है, आगे की तरफ प्रोडक्ट बना रहा है, क्यों ऐसा ऐसा क्या हुआ कि ये रिएक्टेंट प्रोडक्ट में चेंज हो गया, ठीक है। कंडीशंस जो अप्लाई करते हैं उसका इस रिएक्टेंट पे क्या इफेक्ट्स पड़ा जिससे ये प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें आप किसमें पढ़ोगे, रिएक्शंस मैकेनिज्म पे पढ़ोगे, ठीक है। तो रिएक्शन मैकेनिज्म में क्या होगा कि कोई भी रिएक्शंस कैसे प्रोसीड हो रही है, कैसे फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रही है, ठीक है। हम उसमें सॉल्वेंट क्यों ऐड कर रहे हैं, सॉल्वेंट का क्या रोल है रिएक्शन में, वो रिएक्टेंट से कैसे एक्ट कर रहा है, जो आप reagent ऐड कर रहे हो यहाँ पे रिएक्शन कंडीशन में, वो इससे कैसे अटैक कर रहा है, कहाँ पे अटैक कर रहा है, ठीक है। तो ये आपका रिएक्शन मैकेनिज्म हो गया, ठीक है। रिएक्शन मैकेनिज्म में बहुत सारी चीज़ें पढ़ते हैं, ठीक है, वो आगे हम डिस्कस कर लेंगे। बट जो फंडामेंटल ऑर्गेनिक रिएक्शंस का जो बेसिक पॉइंट है आपको ये ज़रूर आना चाहिए, क्योंकि इसके बिना आपका आप चाहे जितना रिएक्शंस याद कर लो, जब तक ये बेसिक नहीं पता होगा आप रिएक्शन सही प्रोडक्ट बना ही नहीं पाओगे। So it is the basic, इसीलिए मैंने एक वीडियो बनाया है इस शार्ट में। अगर आपको इलेवेंथ के स्टूडेंट हैं या टेंथ के स्टूडेंट्स हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वीडियो होगा। और अगर आप बीएससी के कैंडिडेट्स हैं या फार्मेसी के कैंडिडेट्स हैं तब भी ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एमएससी के कैंडिडेट्स भी इसे मतलब एक बेसिक आइडिया ले सकते हैं, बट उनको तो ये चीज़ पता होनी चाहिए कि एक्चुअली होता क्या है, ठीक है। So it is all about the organic reaction mechanism, ठीक है। ये मैंने आपका बेसिक बेसिक फंडामेंटल मैंने यहाँ पे डिस्कस किया और ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, तभी आप organic chemistry में क्या करोगे, एंटर कर पाओगे। मेनली हम बात करेंगे किसकी, organic reaction में, ठीक है। तो ऑर्गेनिक रिएक्शंस जब भी पढ़ो, ये बेसिक फंडामेंटल्स आपका इतना तो दिमाग में होना चाहिए कि रिएक्शंस में क्या-क्या होता है और हम कैसे उसको रिएक्टेंट से प्रोडक्ट में कन्वर्ट करेंगे।
ठीक है, तो I think एक बार मैं फिर से रिपीट किए दे रहा हूँ। ऑर्गेनिक रिएक्शंस में दो चीज़ें होती हैं, रिएक्टेंट और प्रोडक्ट्स, और एरो लगा के हम क्या करते हैं, दिखाते हैं कि रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है। उस एरोज पे कंडीशंस अप्लाई करते हैं, टेम्परेचर, सॉल्वेंट और रीजेंट्स हम उस पर लिखते हैं। ठीक है, सॉल्वेंट का काम क्या होता है, रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स को डिजॉल्व करना अच्छे से, जिससे क्या होगा, एक दूसरे से कोलिजन करेंगे, टकराएंगे और प्रोडक्ट में कन्वर्ट करेंगे। दूसरी चीज़ क्या होता है, ए प्लस बी मान लो रिएक्टेंट है, तो जब भी वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट होंगे, ए प्लस बी अपनी आइडेंटिटी लूज करेगा, मतलब उसका केमिकल प्रॉपर्टी लूज हो जाएगा और जो प्रोडक्ट होगा वो अपनी एक नया प्रोडक्ट बनेगा जिसका केमिकल प्रॉपर्टी रिएक्टेंट से क्या होगा, डिफरेंट होगा। ठीक है, दूसरी चीज़ एग्जाम्पल्स की अगर बात करते हैं कि रिएक्टेंट प्रोडक्ट्स और कंडीशंस कैसे हम आ, समझेंगे, तो इसमें ये सारे आपके रिएक्टेंट्स हैं, इस साइड सारे रिएक्टेंट्स हैं, ये रिएक्शन कंडीशन यहाँ पे अप्लाई की गई है कि कौन सा reagent है, जैसे इसमें एच टू एस ओ फोर लिया गया, टेम्परेचर 170 डिग्री सेल्सियस दिया गया है। ठीक है, तो ये सारी कंडीशंस हैं और इसमें नया प्रोडक्ट बन रहा है। ठीक है, organic reaction समझने के लिए आपको जो दो चीज़ें चाहिए उसमें आईयूपैक सिस्टम आपको अच्छे से आना चाहिए। आईयूपैक सिस्टम क्या होता है, जिसके जरिए हम किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का नॉमेनक्लेचर करते हैं। अब आपको ये भी पता होना चाहिए कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स क्या होते हैं। ऐसे कंपाउंड जिसमें कार्बन और हाइड्रोजन का परसेंटेज ज़्यादा होता है, कार्बन जिसमें भी प्रेजेंट होता है वो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स कहलाते हैं। ठीक है, और रिएक्शन में तो आईयूपैक सिस्टम आपको पता होना चाहिए कैसे हम किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का नॉमेनक्लेचर करेंगे। And the second one is reaction mechanism. Reaction mechanism हमें बताता है कि कोई भी रिएक्टेंट प्रोडक्ट्स में कैसे, किस रूट से, किस पाथ से कन्वर्ट हो रहा है, उस रिएक्टेंट में क्या क्या चेंजेस हो रहे हैं जब आप कंडीशन अप्लाई कर रहे हो जिससे वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है। ठीक है, तो ये आपके क्या हो गए, आपके रिएक्टेड रिएक्शन मैकेनिज्म। दो चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। आईयूपैक क्या होता है ये भी आपको पता होना चाहिए कि it is the international union of pure and applied chemistry, international union of, ये इसका फुल नेम है, कई बार आता है एग्जाम में। और ये इसमें क्या होगा, एक कमेटी गठित हुई और इसमें बहुत सारे मेंबर्स बैठे पूरे वर्ल्ड के, और उन्होंने ये बोला कि एक हम फार्मूला दे रहे हैं, इस फार्मूले पे कभी भी आपको ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का अगर नॉमेनक्लेचर करना है तो ये आप फार्मूला क्या करिए, फॉलो करिए, तब आप किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को नॉमेनक्लेचर कर सकते हैं। ठीक है, दूसरा आपका पता होना चाहिए रिएक्शन मैकेनिज्म क्या होता है, तो उसके उसमें क्या मतलब रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कैसे कन्वर्ट हो रहा है, किस वे से कन्वर्ट हो रहा है। ठीक है, रिएक्टेंट में ऐसे क्या चेंजेस हो रहे हैं जब आप कंडीशन अप्लाई कर रहे हो कि वो प्रोडक्ट में चेंज हो रहे हैं। ठीक है, तो ये हम किस में देखेंगे, रिएक्शन मैकेनिज्म। तो ये सारी चीज़ें हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल पे। ठीक है, जिसमें आपको सारा बेसिक केमिस्ट्री का कि कैसे क्या हो रहा है, ठीक है, हमें क्या पहले पढ़ना चाहिए क्या बाद में पढ़ना चाहिए, ये कोई नहीं बताता है। और ऑर्गेनिक रिएक्शंस organic reactions में ऑर्गेनिक सॉरी organic chemistry, इसके बाद हम डिस्कस करते जाएंगे जैसे आगे बढ़ेंगे वन बाय वन, ठीक है। तो आपको इजी वे से समझ में आएगा। और इस यूट्यूब चैनल का यही मेन मोटो है कि हम केमिस्ट्री को एक इजी लैंग्वेज में आ, कैसे समझेंगे, ठीक है। क्योंकि organic chemistry अगर देखेंगे केमिस्ट्री में जो organic chemistry का पार्ट है ये सबसे टफ माना जाता है, बट अगर आपको समझ में आएगा तो सबसे इजी पार्ट यही होता है, ठीक है। सो बने रहिए हमारे चैनल पे। अगर आप नए चैनल पे हैं तो आप सब्सक्राइब ज़रूर करिए, क्योंकि नया वीडियो बनेगा। अगर आप सब्सक्राइब कर चुके हैं तो आपके उस पर ऑटोमेटिकली वो शो करने लगेगा, ठीक है। और अपने फ्रेंड्स को भी अगर आपको सही लगे वीडियो, आई थिंक आपको अच्छा लगेगा ही लगेगा, क्योंकि मैंने सारे एफर्ट्स इसमें दे रखे हैं, ठीक है। So thank you for all for watching this video, and I will meet in the next video by taking a new video. Okay, so thank you for that.